नमस्कार दोस्तों, welcome to effective study, this is Dharmendra Gaur. जैसा कि हम जानते हैं कि पूरी दुनिया में कोरोना वायरस का जो है वो काफ़ी ज़्यादा असर इस समय देखने को मिल रहा है और जापान भी इससे बचा नहीं है, उसमें भी कोरोना वायरस के काफ़ी सारे केसेस देखने को मिल गए हैं। लेकिन अब वहाँ के वैज्ञानिकों ने ये चेतावनी दी है कि जल्द ही जापान में जो है वो सुनामी आएगी। ऐसी वैसी नहीं, काफ़ी बड़े स्तर पर सुनामी आने वाली है। देखते हैं पूरा क्या मैटर है। जो एक सरकार का एक पैनल है उसने कहा है कि काफ़ी भयावह सुनामी देखने को मिलेगी और इससे जो है वो समुद्र में लगभग 30 मीटर ऊंची यानी कि लगभग अंठानवे फीट ऊंची लहरें समुद्र की उठेंगी। और ऐसा इसलिए होगा क्योंकि जो भूकंप आएगा वो भूकंप लगभग रिएक्टर स्केल पर 9 की तीव्रता का होगा। अंठानवे फीट दोस्तों काफ़ी मतलब होता है, अंठानवे फीट का मतलब लगभग 10-11 मंजिल के बराबर ऊंची जो है वो समुद्र की लहरें उठेंगी और जापान का एक बड़ा हिस्सा इससे प्रभावित होगा। देखिए ये जो भूकंप है वो एक्चुअली यहाँ पर प्रशांत महासागर में देखने को मिलेगा और इसका कारण ये रहेगा कि धरती के नीचे जो टेक्टोनिक प्लेट्स होती हैं, इनको भी हम मैप के द्वारा समझेंगे आगे, उनकी वजह से, उनके टकराने की वजह से भूकंप उठेगा और जापान का होकाइडो और इवाते जो है उस सुनामी की चपेट में आ सकता है। जापान की टोक्यो इलेक्ट्रिक पावर है टेपको इन शॉर्ट, उसने जो है वो सुनामी की चेतावनी दी है और टेपको ने कहा है एक, एक रिपोर्ट का आकलन करते हुए कि ये जो सुनामी है उसकी वजह से फुकुशिमा न्यूक्लियर स्टेशन पर भी असर पड़ेगा। फुकुशिमा न्यूक्लियर स्टेशन पर इससे पहले भी असर पड़ा था जब 2011 में यहाँ पर भूकंप और सुनामी आई थी। तो जब न्यूक्लियर स्टेशन पर ये असर पड़ेगा तो इससे काफ़ी ज़्यादा न्यूक्लियर रेडिएशन फैलने के और बड़ा बड़े स्तर पर डिजास्टर होने की आशंका रहती है। ये जो भूकंप है वो जापान में हर 300 से 400 साल में आता है। ये महाभूकंप पिछली बार ये 17वीं सदी में आया था, अब जो है वो इसका समय आ चुका है, ऐसा उस सरकारी पैनल ने कहा है। देखिए इसको पूरे मैटर को हम मैप पर समझते हैं यहाँ पर कि जैसे कि समुद्र में यहाँ पर अगर हम देखें, यहाँ जापान की लोकेशन है। जापान जो है वो जापानी ओशियन और पैसिफिक ओशियन के मध्य में स्थित है और पैसिफिक ओशियन के चारों ओर ये जो रेड कलर से आपको दिख रहा है ये एरिया, यहाँ पर येलो कलर के जो डॉट्स आपको दिख रहे हैं वो येलो कलर के डॉट आपको दिखा रहे हैं कि अर्थक्वेक अर्थक्वेक वाला एरिया है, यानी कि इन एरियाज पे, जिन जिन एरिया पे येलो डॉट बने हुए हैं वहाँ पर अर्थक्वेक जो है वो बार बार देखने को मिलता है। और रेड कलर से यहाँ पर रेड कलर की पट्टी ये जो दिखाई गई है वो दिखाई गई है वॉल्केनो को दर्शाती है कि यहाँ पर जो है वॉल्केनो यानी कि ज्वालामुखी विस्फोट बहुत अधिक मात्रा में होते हैं और उन ज्वालामुखी विस्फोट की वजह से ही भूकंप होता है, या ये समझ के चलिए जब भूकंप होता है उसी वजह से ज्वालामुखी विस्फोट होते हैं, इसीलिए इसको rings of fire यहाँ पर कहा गया है इस पूरे एरिया को। तो rings of fire रीजन में स्थित है जापान, इसलिए वहाँ पर जो है वो भूकंप आते हैं। जापान की स्थिति अगर हम देखें, भार, ये भारत है, भारत के अगर उत्तर पूर्व में हम इस तरफ जाएं तो यहाँ पर जो है वो जापान हमें मिलता है। यहाँ पर अगर देखें जापान जो है वो बेसिकली तीन टेक्टोनिक प्लेट से मिलकर बना है। यहाँ पर एक नॉर्थ अमेरिकन टेक्टोनिक प्लेट है, एक फिलिपियन सी प्लेट है और यूरेशियन प्लेट है।
ये जो तीनों प्लेट्स हैं ये इनका मूवमेंट होता रहता है। ये प्लेट्स इधर मूव करती है, ये प्लेट इधर मूव करती है और यूरेशियन प्लेट इस तरफ मूव करती है। तो जब ये प्लेट्स मूव करती हैं तो आपस में टकराती हैं, जिनकी वजह से यहाँ पर जो है वो भूकंप और ज्वालामुखी जैसी घटनाएं होती हैं, जिसकी वजह से सुनामी जो है वो आता है। अगर यहाँ हम इस मैप पर समझें, ये जो फिलिपियन सी प्लेट है और यहाँ पर एक पैसिफिक प्लेट है, तो पैसिफिक प्लेट हर साल 6 सेंटीमीटर पर ईयर, ठीक है ना, हर साल 6 सेंटीमीटर इस तरफ पश्चिम की तरफ मूव कर रही है, जबकि फिलिपियन वो 5 सेंटीमीटर पर ईयर इस तरफ मूव कर रही है पश्चिम की ही ओर, ठीक है ना। जबकि ये जो यूरेशियन प्लेट है वो पूर्व की ओर मूव करती है और साथ ही नॉर्थ अमेरिकन प्लेट भी पश्चिम की ओर मूव कर रही है। तो अपोजिट डायरेक्शन में इनके जो मूवमेंट हैं, इनकी वजह से ये जो प्लेट है यहाँ पर ये टकराती हैं और इन प्लेटों के टकराने की वजह से, घर्षण होने की वजह से यहाँ पर भूकंप होता है, ज्वालामुखी विस्फोट होता है, जिसकी वजह से ये समुद्र में जो है वो काफ़ी ऊंची ऊंची लहरें उठती हैं, जिसे हम सुनामी कहते हैं। ये जो सारी भौगोलिक प्रक्रिया हैं वो होने वाली हैं, जिसकी वजह से काफ़ी बड़े स्तर पर सुनामी इस समय आ सकता है। इंपॉर्टेंट फैक्ट्स हम देखें आपके एग्जाम के लिए तो दो आपको माउंट याद रखनी है। एक तो माउंट एसो है, ये जापान का सबसे बड़ा सक्रिय ज्वालामुखी है। जितने भी सक्रिय ज्वालामुखी हैं उनमें सबसे बड़ा है माउंट एसो। mount fuji एक सक्रिय ज्वालामुखी है, लेकिन माउंट एसो के बराबर सक्रिय नहीं है, लेकिन फिर भी mount fuji जो है वो जापान की सबसे ऊंची चोटी है, जिसकी ऊंचाई है 3776 मीटर, ठीक है ना। तो जापान की सबसे ऊंची चोटी पूछी जाए आपको एग्जाम में तो आंसर दीजिएगा mount fuji, और जापान का सबसे बड़ा सक्रिय ज्वालामुखी पूछा जाए तो आंसर देंगे माउंट एसो। तो ये दो इंपॉर्टेंट फैक्ट आपके साथ थे। तो दोस्तों उम्मीद है आज की वीडियो में आपको काफ़ी सारी चीज़ें समझ में आई होंगी। कम टाइम में हमने काफ़ी सारी चीज़ें डिस्कस की हैं। वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ लाइक कीजिए, दोस्तों के साथ शेयर कीजिए और चैनल पर पहली बार है तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन को क्लिक कर लें। ऐसे इंटरेस्टिंग वीडियो आपको मिलते रहेंगे। Thanks to watch. जय हिंद, जय भारत।